आज आज आपके लिए लेकर आई हूं महाभारत की कुछ एसी कता जिसके बारे में आप जानेंगे इस वीडियो के दौर्ण कहते हैं कि महाभारत में पांडव राजवंच के जो गुरू थे यानि की पांडव उनमें से उनके पिता सभी के अलग-अलग कहते हैं जो कि कुंती के पुत्र और मादली के पुत्र कही जाते हैं क्योंकि कहा जाता है कि पांडू किसी कारण वर्ष पिता वन्ने में ऐसा मर्थ थे इसलिए पांडवों के पिता अलग है युदिस्टर का जनम, जब युदिस्टर का जनम हुआ तब पांडू की अववस्ता पिता बने लायक नहीं थी कहते हैं कि कुद्धी को युववस्ता में दुर्वशा का आवहन करने पर पुत्र की प्राप्ती होनी थी और इसका फाइदा पांडू ने उठाया उन्होंने आगरे किया कि आप दुर्वशा का आवहन कीजिए ताकि आपको एक पुत्र की प्राप्ती हो सके और मैं पिता बन सकूँ इस प्रकार युदिस्टर का जनम हुआ दूसरा पुत्रथा भीम जो की हवा यानि की पवल का आवहन करने पर भीम का जनम हुआ कहते हैं भीम को भी सिक्षा और दिक्षा दुर्णाचारे से ही ली गए थी वहन गदा चलाने में ज़्यादा अच्छे थे यह तो सभी महाभात में जाते हैं कि भीम ने गदा के दौरा किस प्रकार युद में अपनी पुमिका निभाई थी प्रकार उन्हें दिक्षा देकर कुंती को भीम के रूप में एक पुत्र प्राप्त हुआ अरजुन कुंती के तीसरे पुत्र जो की देवराज इंदर के पुत्र माने जाते हैं कहते हैं जब इनका जनम हुआता तब बहुत गायन यानि कि बहुत ज़्यादा खुशिया बनाई गई थी आज उनके जनम पर और इन्हें भी उसी तरह से सिक्षा दिक्षा दी गई और दोणा चारे द्वारा ही मिली कहते हैं सबसे अच्छा सिशय अरजुनी थे दोणा चारे उनकी तारिफ भी बहुत करते हैं ऐसा कहा जाता है कि सहदेव और नकूल अश्विन के पुत्र थे लेकिन अश्विन को ज़्यादा तरड़ोग नहीं जाते क्या आप जानते हैं कहा जाता है रिंग बेथ के अनुसार गंगा टड़ पर अश्विन रहा करते थे प्रकार नकूल और सहदेव भी उन्हीं के पुत्र हैं जो खून भिश्म में हैं वही खून उन्में भी है कहते हैं कि नकूल और सहदेव का जनम उसी दोरान हुआ था इसी कारण द्रोपती उन्हें काले रंग के कारण शाम कालेशवरा भी कहा करती थी पांडू को शादू ने एक स्टाब दिया था जिस कारण से वहें कभी भी अगर किसी महिला के साथ योन संब्द इस्थापित करते तो उनकी मित्यू उसी वक्त हो जाती क्योंकि उन्हें किसी सादू और योन संब्द इस्थापित करते हुए उन्हें मार दिया था इसी कारण उस सादू ने उन्हें शाब दिया कि यदि आप किसी के साथ अपनी पत्नी के साथ योन संब्द इस्थापित करेंगे तब ही उनकी मित्ती हो जाएगी इस कारण बस उन्होंने कभी भी अपनी पत्नी के साथ लिए अनसमत इस्ताफिदी नहीं किया पांडू चुआ खेलते थे जुआ में वह पांडू अपना सब कुछ सत्ता तक हो चुके थे और उन्हें ने अपने चुए के लिए अपनी पत्नी को भी दाव पे लगा दिया और दाव में वह अपनी पत्नी को भी हार गए तब उन्हें निस्काशन कर दिया और उन्हेंने कहा कि यदि आप कहीं भी देख लिए जाओगे तो आप तेरा बश के लिए फिर से निस्काशन कर दिये जाओगे तो वह इतनी दूर चले गए ताकि उन्हें कोई देख न सके ये थे वह कारण पाचो पंड़ों के पिता अलग-अलग थे मेरी वीडियो को लाइट, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूरें